नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे आपकी पाठ्य पुस्तक अंतरा के पाठ ज्योतिबा फुले की। इसकी रचयिता सुधा अरोड़ा हैं। आपकी किताब में इसे जीवनी बताया गया है, लेकिन हम ज्योतिबा फुले पाठ को पूरी तरह से जीवनी नहीं कह सकते। हाँ, यह ज़रूर कह सकते हैं कि इस पाठ में सुधा अरोड़ा जी ने ज्योतिबा फुले के जीवन के लगभग सभी महत्वपूर्ण पक्षों से हमारा परिचय कराने की कोशिश की है, बहुत ही कम शब्दों में। आप देखें, दो या तीन पृष्ठों में उन्होंने ज्योतिबा फुले के जीवन के सारे महत्वपूर्ण पक्षों को एक साथ समेटने की कोशिश की है। ज्योतिबा फुले का स्थान हमारे भारतीय समाज सुधारकों की सूची में बहुत ऊंचा होना चाहिए था, लेकिन ऐसा है नहीं। भारतीय समाज सुधारकों की सूची जब भी बनती है तो उसमें ज्योतिबा फुले का नाम कहीं नीचे दिखाई देता है। लेखिका इसका कारण यह मानती हैं कि ज्योतिबा फुले ने जीवन भर जिन ब्राह्मणवादी, पुरोहितवादी शोषकों का विरोध किया, वास्तव में समाज सुधारकों की सूची बनाने में उन्हीं लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका रही और इसलिए उन्होंने इस सूची में ज्योतिबा फुले का नाम शामिल नहीं किया। इसलिए हम देखते हैं कि समाज सुधारकों की सूची में ज्योतिबा फुले का नाम अमूमन आमतौर पर नहीं मिलता है। जबकि अगर हम अपने वर्तमान समाज को देखें तो यह जो स्वरूप हमें वर्तमान समाज का दिखाई देता है, इसमें ज्योतिबा फुले और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले की बहुत बड़ी भूमिका रही है। आज जो विद्यालयों में लड़कों के साथ लड़कियां पढ़ती हुई दिखाई देती हैं, इसके पीछे ज्योतिबा फुले की भूमिका को नकारा नहीं जा सकता। इसके बावजूद कई बार तो समाज सुधारकों की सूची में उनका नाम नहीं ही मिलता और कई बार मिलता भी है तो उनको बड़े ही सीमित अर्थों में एक दलित समाज सुधारक के रूप में या ऐसे समाज सुधारक के रूप में जिसने दलितों के शोषण का विरोध किया, सीमित कर दिया जाता है, जबकि वास्तविकता यह नहीं है। अगर हम ज्योतिबा फुले के जीवन और उनके कार्यों को देखें तो हमें बड़े साफ तौर पर यह दिखाई देगा कि ज्योतिबा फुले सिर्फ दलित शोषण का विरोध नहीं कर रहे थे। ज्योतिबा फुले ने भारतीय समाज में व्याप्त शोषण के हर रूप का विरोध किया, चाहे वह दलितों का शोषण हो, चाहे वह स्त्रियों का शोषण हो, स्त्रियों की असमानता हो, उनके साथ होने वाला अमानवीय व्यवहार हो, चाहे वह जमींदारों और ब्रिटिश नौकरशाही के द्वारा किया जाने वाला किसानों का शोषण हो, सबके खिलाफ ज्योतिबा फुले ने आवाज़ उठाई। ज्योतिबा फुले ने सत्य शोधक समाज के नाम से अपना एक अलग समाज बनाया, जिसमें शामिल होने के लिए आपको शोषण का विरोध करने की प्रतिज्ञा लेनी होती थी, धार्मिक कुरीतियों और सामाजिक भेदभाव से दूर रहने की प्रतिज्ञा लेनी होती थी। अगर हम ज्योतिबा फुले के कार्यों को समझना चाहें तो उनकी किताबों को देखें। उनकी किताबों को देखेंगे तो उनके विचारों को बड़ी आसानी से समझ सकते हैं।
गुलामगिरी, सार्वजनिक सत्य धर्म, शेतकऱ्यांचा आसूड, शेतकऱ्यांचा आसूड यानी किसानों का प्रतिशोध, ये ज्योतिबा फुले की महत्वपूर्ण किताबें हैं। इनको देखें तो ज्योतिबा फुले के समाज सुधार की दिशा को भी काफ़ी हद तक समझ सकते हैं। गुलामगिरी में जहां वो दलितों के साथ हो रहे शोषण का विरोध कर रहे हैं, वहीं सार्वजनिक सत्य धर्म में वह एक आदर्श समाज की संकल्पना पेश कर रहे हैं। शेतकऱ्यांचा आसूड में वह ब्रिटिश नौकरशाही और सामंतों के द्वारा किए जाने वाले किसानों के शोषण का विरोध कर रहे हैं। शूद्रों के शोषण के विरोध की बात करें तो ज्योतिबा फुले यह मानते थे कि शूद्रों का शोषण ब्राह्मणवादी पुरोहितवादी समाज की षड्यंत्रकारी नीति के कारण है। वह कहते हैं कि शूद्रों को, ज्योतिबा फुले साफ मानते हैं कि शूद्रों को ब्राह्मणवादी समाज की नियंताओं ने शिक्षा से वंचित कर दिया गया और शिक्षा से वंचित रहने के कारण शूद्र धीरे-धीरे पीछे छूटते चले गए। विद्या बिना मति गई, मति बिना बुद्धि गई, बुद्धि बिना गति गई, गति बिना वित्त गए और वित्त बिना शूद्र गए। यानी कि एक अविद्या के कारण शूद्रों की यह दयनीय स्थिति हो गई। इसलिए अगर वास्तव में शूद्रों की स्थिति को सुधारना है तो शूद्रों को शिक्षित होना पड़ेगा। इसलिए उनका सारा जोर आप देखेंगे तो उनका सारा जोर शूद्रों को शिक्षित करने पे है। शूद्र, अतिशूद्र लड़कों और लड़कियों को पढ़ाने के लिए उन्होंने अपना सारा जीवन झोंक दिया। जब ब्राह्मणों ने या ब्राह्मणवादी लोगों ने उनका विरोध किया तो उन्होंने कहा, सच का सवेरा होते ही वेद डूब गए और भूदेव शर्मा गए। भूदेव यानी कि ब्राह्मण, वह ब्राह्मण जिन्होंने शूद्रों को वंचितों की श्रेणी में डाल रखा था, जब शूद्र शिक्षित होकर आगे बढ़ने लगे तो जाहिर सी बात है यह बात ब्राह्मणों को या ब्राह्मणवादी लोगों को बुरी लगी और उन्होंने ज्योतिबा फुले का विरोध करना शुरू कर दिया। यही कारण है कि बाद में उन्हें समाज सुधारकों की सूची में भी शामिल नहीं किया गया। जैसे उन्होंने शूद्रों के शोषण का विरोध किया, वैसे ही ज्योतिबा फुले ने महिलाओं के शोषण का भी विरोध किया। उनका मानना था कि महिलाओं की स्थिति भी इस समाज में शूद्रों से ज़्यादा अच्छी नहीं है, महिलाओं को समानता का अधिकार बिल्कुल नहीं है और ज्योतिबा फुले पूरी तरह से इसके खिलाफ थे। वो महिलाओं को पुरुषों की बराबरी का अधिकार दिलाना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने दो तरफा प्रयत्न किए। एक ओर तो उन्होंने विवाह के नियमों में बदलाव की मांग की। उनका मानना था कि इस ब्राह्मणवादी समाज में महिलाओं के शोषण की जो शुरुआत होती है वह वास्तव में विवाह से ही हो जाती है। विवाह के जो नियम हैं वह पूरी तरह से भेदभावपूर्ण हैं और वह पुरुषों को श्रेष्ठ बताते हैं, महिलाओं को पुरुषों के अधीन सिद्ध करते हैं। इसलिए ज्योतिबा फुले ने विवाह के नियमों को बदलने की मांग की। उन्होंने विवाह के नए मंगलाष्टकों की रचना की, जहां विवाह के समय स्त्री पुरुष से अपनी स्वतंत्रता की मांग करती है और अपनी समानता की मांग करती है। वह कहती है कि तुम यह प्रतिज्ञा करो कि मुझे अपने समान समझोगे, तुम यह प्रतिज्ञा करो कि मुझे स्वतंत्रता का अधिकार दोगे। यह नए मंगलाष्टक थे जिसकी रचना ज्योतिबा फुले ने की और जिनका प्रयोग उनके सत्य शोधक समाज में विवाहों के अवसर पर किया जाता था। महिलाओं की स्थिति सुधारने के लिए ज्योतिबा ने जो दूसरा प्रयत्न किया वह था उनको शिक्षित करने का। ज्योतिबा फुले ने सिद्धांत में जो कुछ भी कहा उसको अपने व्यवहार में भी उतारा। महिलाओं को शिक्षित करने में सबसे पहला जो काम, जो सबसे पहली महिला थी जिसे ज्योतिबा फुले ने शिक्षित किया, वह उनकी पत्नी सावित्रीबाई। सावित्रीबाई का जीवन कम प्रेरक नहीं है। सावित्रीबाई के बारे में कहा जाता है कि वो बचपन से ही बहुत प्रतिभाशाली थी। एक बार मेले में गई, कुछ खाती हुई आ रही थी और एक ईसाई पादरी ने उन्हें देख लिया तो उन्हें मना किया कि यह खाते हुए चलना अच्छी बात नहीं है। और आठ साल की उस बच्ची ने तुरंत उस बात को समझकर जो हाथ में खाने की चीज़ थी उसे फेंक दी। इस बात से वह ईसाई पादरी बहुत ही खुश हुआ और एक चित्रों वाली पुस्तक सावित्रीबाई को दे दी कि इसे ले जाओ, तुम्हें भले ही समझ ना आए लेकिन इसके चित्र अच्छे लगेंगे। सावित्री वह पुस्तक लेके घर आ गई, लेकिन उस समय की जो स्थिति थी उसमें ईसाई धर्म की पुस्तक को लेके घर में आना यह एक बड़ा अपराध था। जैसे ही उनके पिता ने उस पुस्तक को देखा तो छीन कर फेंक दिया और सावित्रीबाई को डांट भी सुननी पड़ी। और उसी समय उनके पिता ने सोच लिया कि अब इस लड़की की जल्दी से जल्दी शादी कर देनी चाहिए आठ वर्ष की उम्र में। आप सोच सकते हैं कि वह कैसा समाज था जहां लड़कियों की शादी आठ वर्ष की उम्र में हो जाती थी या तय कर दी जाती थी। जिस पुस्तक को सावित्री के पिता ने फेंक दिया था, जो सावित्री उसे अपने साथ ज्योतिबा फुले के घर ले आई और उसे बाद में उन्होंने पढ़ा। कब? जब ज्योतिबा फुले ने बाकायदा उनको शिक्षित किया। तो फिर हम आ जाएं अपनी पुरानी जगह पे। ज्योतिबा फुले ने जिस पहली महिला को शिक्षित किया वह कौन थी? वह उनकी अपनी पत्नी सावित्रीबाई थी। इसके बाद ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले मिलकर अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर हुए। उन्होंने महिलाओं को, खासकर शूद्र समाज की महिलाओं को शिक्षित करने का बीड़ा उठाया। उन्होंने कई कन्याशालाओं की स्थापना की। ऐसी पहली कन्याशाला की स्थापना पुणे में 1848 ईस्वी में ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले ने मिलकर की, या क्यों कहें कि उनके प्रयत्नों से ही यह पहली कन्याशाला स्थापित हुई। इसके बाद ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले गांव-गांव जाकर घूमते, माता-पिता को समझाते कि अपनी लड़कियों को विद्यालय में पढ़ने भेजो।
और उस समय लड़कियों का विद्यालय जाना न सिर्फ वर्जित था, बल्कि इसे गलत भी समझा जाता था, अपराध समझा जाता था, पाप समझा जाता था। इसलिए ज्योतिबा फुले और उनकी पत्नी को समाज में कई लोगों की गालियां भी सुननी पड़ी। लोगों को लगता था कि यह हमारी लड़कियों को बिगाड़ रहे हैं, लड़कियां पढ़ लिख कर क्या करेंगी, लड़कियों का काम तो चूल्हा चौका करना है और चूल्हा चौका करने के लिए पढ़ने की क्या ज़रूरत है। ज्योतिबा फुले और उनकी पत्नी को बड़ी ही मुश्किल हुई उस समाज को समझाने में, लड़कियों के माता-पिता को समझाने में कि नहीं, पढ़ना जितना ज़्यादा ज़रूरी लड़कों के लिए है उतना ही ज़्यादा ज़रूरी लड़कियों के लिए भी है। धीरे-धीरे लोग समझने लगे और बहुत सारी लड़कियां ज्योतिबा फुले के विद्यालयों में पढ़ने के लिए आने लगी। ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले सुबह निकल जाते और विभिन्न विद्यालयों में लड़कियों को पढ़ाकर शाम तक वापस लौटते। और आप विश्वास नहीं करेंगे, वो अपने साथ एक जोड़ी कपड़े अलग से रख लेते थे, क्योंकि कई बार जब वो पढ़ाने के लिए निकलते थे तो जिन लोगों से उनका विरोध था वो उन पर कीचड़ फेंकते थे, गोबर फेंकते थे, थूकते थे। वह ऐसे ही जाते थे और अंत में विद्यालय में जाकर फिर से कपड़े बदलते थे, पढ़ाने का काम करते थे और फिर वापस लौटते थे। उन्होंने समाज के इन लोगों के विरोध की कभी परवाह नहीं की, न उसका उल्टा उल्टा कोई जवाब दिया। वह सुनते रहे, गालियाँ सुनते रहे, ईंट पत्थर मिट्टी ढेले सब सहते रहे, लेकिन उन्होंने अपने लक्ष्य की ओर बढ़ना नहीं छोड़ा। समाज के लोगों का दबाव इतना ज़्यादा था कि ज्योतिबा फुले के पिता ने अपने बेटे और बहू को घर से निकाल दिया, लेकिन इसके बावजूद वो ज्योतिबा फुले को अपने आंदोलन से, अपने लक्ष्य से डिगा नहीं पाए। उस समय के समाज में दलितों के साथ छुआछूत तो होता ही था, स्वयं दलितों में भी कई श्रेणियां बनी हुई थीं जिनमें आपस में छुआछूत और भेद थे। शूद्रों में भी अति शूद्र होते थे, दलित हैं अति दलित हैं, और जो दलित थे वो अति दलित को खुद से नीचा समझते थे, उनके साथ कोई संबंध नहीं रखते थे, उनका छुआ नहीं खाते थे और अपने हौद से, अपने तालाब से उन्हें पानी तक नहीं लेने देते थे। ऐसे समय में जब एक समय अकाल पड़ा और पानी की किल्लत हो गई तो ज्योतिबा फुले ने अपने सारे हौद कुएं जितने उनके पास थे वो सारे अति शूद्रों के लिए खोल दिए, बिना छुआछूत की परवाह किए। समाज के लोगों ने उनका विरोध किया, लेकिन ज्योतिबा फुले ने बिल्कुल नहीं सुना और अपने सारे कुएं दलितों के लिए खोल दिए। जो कहीं नहीं जा सकते थे वो ज्योतिबा फुले के कुओं पर आकर पानी ले सकते थे। तो इस तरह उन्होंने दलित समाज के अंदर जो कुरीतियाँ थीं उनका भी विरोध किया, उनको भी सुधारने की कोशिश की और इन सारे कामों में उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चलती रहीं उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले। सावित्रीबाई फुले और उनके पति ज्योतिबा फुले का जीवन एक आदर्श दाम्पत्य जीवन की मिसाल है। यह ऐसा उदाहरण है जिसमें पति पत्नी मिलकर एक हो जाते हैं, कहीं उनमें कोई भेद नहीं, कोई टकरावट नहीं, कहीं कोई अहम नहीं।
एक जो सोचता था दूसरा वो करता था, दूसरा जो सोचता था पहला वो करता था, दोनों ने मिलकर इस समाज को ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश की। हम आज से अगर तुलना करें तो आज के समाज में छोटी-छोटी बातों पर पति-पत्नी के बीच में तनाव होते हैं, टकराहट होती है, लड़ाई झगड़े होते हैं। कई बार पति-पत्नी आपस में टकराहट इतनी बढ़ जाती है कि कई बार पति-पत्नी अलग हो जाते हैं। खासकर यह उन स्थितियों में ज़्यादा देखा जा सकता है जहां पति-पत्नी दोनों सार्वजनिक जीवन में होते हैं, दोनों घर से बाहर निकलकर काम करते हैं, तो उनमें अहम का टकराव होने की चांसेस ज़्यादा होते हैं। यह टकराहट हम आज देख सकते हैं, आस पड़ोस में भी देखें तो ऐसे टकराहट आपको दिखाई दे जाएगी। और ऐसे समय में जब ज्योतिबा फुले को देखें, सावित्रीबाई फुले के साथ उनके संबंधों को देखें, तो यह दाम्पत्य जीवन एक उदाहरण के तौर पर सामने आता है। लगभग 50 सालों का दाम्पत्य जीवन, 1840 से 1890 जब ज्योतिबा फुले की मृत्यु हुई, 50 सालों तक दोनों पति पत्नी मिलकर काम करते रहे, महिलाओं के शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाते रहे, मजदूरों के, किसानों के शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाते रहे, दलितों के शोषण का विरोध करते रहे, लगातार उन्हें शिक्षित करने का, उन्हें समाज में आगे बढ़ाने की कोशिश करते रहे और कभी उनमें कोई टकराहट दिखाई नहीं दी, कभी नहीं। दोनों मिलकर एक साथ काम करते रहे और अंत तक मिलकर ही काम किया। ज्योतिबा फुले को खासकर दलित समाज के लोगों ने ऊंचा स्थान दिया और उन्हें महात्मा की उपाधि देने की कोशिश की, लेकिन ज्योतिबा फुले सबसे ज़्यादा खिलाफ तो इसी महात्मा या मठाधीशी के थे। उन्होंने साफ कहा कि मुझे महात्मा की उपाधि नहीं चाहिए, मुझे महात्मा बनाओगे तो फिर मैं काम नहीं कर पाऊंगा। महात्मा मठों में रहते हैं, उनके आगे पीछे उनके अनुयायी घूमते हैं। जीवन में काम करने के लिए आम इंसान बनना जरूरी है, महात्मा बनना ज़्यादा जरूरी नहीं है। इसलिए उन्होंने महात्मा बनने या महात्मा की उपाधि स्वीकार करने से साफ मना कर दिया। वह जीवन भर आम लोगों से जुड़े रहे, आम लोगों के बीच काम करते रहे, परिवार को छोड़ दिया, माता-पिता ने उन्हें त्याग दिया, लेकिन इसकी परवाह उन्होंने बिल्कुल नहीं की। अंत तक उनका जीवन संघर्ष की मिसाल बना रहा। और उसके बाद आज जब हम अपने समाज को देखें तो यह जो समाज जो दिखाई देता है, आधुनिक समाज, लड़कियां लड़कों के कंधे से कंधा मिलाकर पढ़ रही हैं, काम कर रही हैं, ऐसा नहीं कह सकते कि यह समाज बड़ा ही आदर्श समाज है। समाज में काफ़ी कुछ बदलना है। महिलाओं की दयनीय स्थिति अभी भी है, समाज में उनका दोयम दर्जा अभी भी है, शूद्रों की स्थिति, छुआछूत, भेदभाव अभी भी मौजूद हैं। लेकिन आज से 100 साल पहले का समाज और अब का समाज, बहुत फर्क है दोनों में। और इस फर्क को पैदा करने में ज्योतिबा फुले, उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले और उनके द्वारा स्थापित समाज सत्य शोधक समाज की बड़ी भूमिका रही है।
सावित्रीबाई फुले एक आदर्श शिक्षक रही हैं। कई संगठनों ने तो कई बार मांग की है कि वास्तव में शिक्षक दिवस सावित्रीबाई फुले के नाम पे मनाया जाना चाहिए, चूँकि उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में खासकर लड़कियों की शिक्षा के लिए जो प्रयत्न किए वह अविस्मरणीय है। उनके योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। तो इस तरह से ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई के जीवन को अगर हम नटशेल में देखना चाहें तो तीन मुद्दों को देख सकते हैं। शूद्रों के शोषण का विरोध, शूद्रों को तरक्की के रास्ते पर ले जाना, उन्हें शिक्षित करना, महिलाओं के शोषण का विरोध, उन्हें समानता दिलाने की कोशिश करना, उनके शोषण का विरोध करना, उन्हें शिक्षित करना। उन्हें शिक्षित करने के साथ साथ महिलाओं में, खासकर विधवा महिलाओं के लिए, और ध्यान दें यह वह समय था कि विधवाओं की स्थिति बड़ी ही दयनीय थी। एक तो समाज में महिलाएं, विधवाएं ज़्यादा होती थीं, कारण उसका ये था कि बड़ी कम उम्र में शादी हो जाती थी, आठ या दस साल की उम्र में शादी हो गई और जब तक उन्हें विवाह का मतलब पता चलता था तब तक वो विधवा भी हो जाती थी। महामारियां फैलती थी, चेचक, हैजा, प्लेग, बहुत सारे छोटे बच्चे दस या बारह साल के जो उस समय तक शादीशुदा हो चुके होते थे उनकी मृत्यु हो जाती थी। लड़कियां विधवा हो जाती थी। विधवाओं का जीवन, पूरा जीवन, जब उनके गुड्डे गुड़ियों से खेलने की उम्र थी तब से लेकर मृत्यु तक बहुत सारे परंपरा के घेरों में कैद हो जाता था। दोबारा उनका विवाह नहीं हो सकता था, उन्हें सजने संवरने का, रंगीन कपड़े पहनने का अधिकार नहीं था और एक तरह से घर में वो एक नौकरानी की दशा को प्राप्त कर लेती थी। ऐसे समय में ज्योतिबा फुले ने विधवाओं के लिए कन्याशालाओं में आश्रय स्थल बनाए, जहाँ विधवाओं को जो घर से निकाल दी जाती थी या जिनके घर में बड़ी बहुत ज़्यादा दुर्व्यवहार होते थे उनको रखने की व्यवस्था की ताकि उनके जीवन को सुधारा जा सके। उनको शिक्षित किया, उन्हें रोजगार से जोड़ने की कोशिश की। यह उनका महिला समाज के सुधार की दिशा में बड़ा ही महत्वपूर्ण कदम था। तीसरा, किसानों के शोषण का विरोध, खासकर किसानों का वह वर्ग जो शूद्र था, शूद्र अतिशूद्र था। ये ऐसे किसान थे जिनके पास अपनी ज़मीनें नहीं थी। ये ज़्यादातर ज़मींदारों की ज़मीन पर खेती करते थे और एक तरह से ये खेतीहर मजदूर की स्थिति को प्राप्त कर गए थे। इनकी अपनी उपजाई फसल पर भी इनका अधिकार नहीं था। इनके शोषण में सामंतों और ज़मींदारों की मदद करती थी ब्रिटिश नौकरशाही। ब्रिटिश नौकरशाही सामंतों के साथ मिलकर इन किसानों का, गरीब खेतीहर सीमांत किसानों का शोषण करती थी। ज्योतिबा फुले ने इसका विरोध किया। उन्होंने कहा कि अगर यह नियम नहीं बदले गए, यह शोषण ऐसे ही जारी रहा तो एक समय ऐसा आएगा कि यह किसान विद्रोह कर देंगे। अगर इन किसानों को विद्रोह से रोकना है तो इसके लिए ज़रूरी है कि इस शोषण को ख़त्म किया जाए और किसानों को कम से कम इतने अधिकार दिए जाएं कि वह ईमानदारी पूर्वक, सम्मान पूर्वक अपना जीवन यापन कर पाएँ। किसानों के शोषण के बारे में उनके विस्तृत विचार उनकी पुस्तक शेतकऱ्यांच्या आसूड में देखे जा सकते हैं। पुस्तक मराठी में है, शेतकर मराठी में किसान को कहते हैं, तो शेतकऱ्यांच्या आसूड का मतलब किसानों का प्रतिशोध। उन्होंने कहा कि किसानों को बदला लेने के लिए विवश किया जा रहा है और इस स्थिति को रोकने के लिए उनका शोषण बंद करना जरूरी है। तो दोस्तों, इस पाठ में हमने देखा ज्योतिबा फुले और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले के इस समाज के बदलाव में किए गए योगदान के बारे में, महिलाओं, शूद्रों के और किसानों की स्थिति में सुधार के लिए किए गए उनके प्रयत्नों के बारे में। साथ साथ हमने यह भी देखा कि ज्योतिबा फुले को समाज में जो उच्च स्थान मिलना चाहिए था वह अभी तक नहीं मिला है। उनके योगदान को दलित सुधार तक सीमित किया गया है, जबकि वास्तव में वह इस पूरे समाज के सुधारक थे, चाहे वो दलित हों, चाहे वो महिलाएं हों, चाहे वह किसान हों। और हम उम्मीद करें कि आगे हमारा समाज ज्योतिबा फुले के इस योगदान को समझेगा और उन्हें और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले को उनका उचित स्थान देगा। तो इस पाठ में इतना ही। नमस्कार।